नमस्कार, स्वागत है आपका Universe classes में। मैं राम सिंह। दोस्तों, किसी भी समस्या के समाधान के लिए जब मुख्यमंत्री को पत्र लिखना होता है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि हम किस तरह से मुख्यमंत्री जी को एक प्रभावित करने वाला पत्र लिखेंगे जिससे हमारी समस्याओं का समाधान हो सके। दोस्तों, आज मैं इसी का सलूशन लेकर आया हूँ। यदि आपने यदि आपको आवश्यकता है मुख्यमंत्री जी को प्रार्थना पत्र या फिर आवेदन पत्र या फिर शिकायत पत्र लिखने के लिए, तो आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो इसके बाद आपको कोई समस्या नहीं रह जाएगी और आप एक अच्छा और प्रभावित करने वाला पत्र लिख सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो के अंत होते होते आप जो है एक अच्छा पत्र लिख पाएंगे। आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आवेदन पत्र या शिकायत पत्र लिखने लिखना प्रारंभ करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि दोस्तों, अगर आपने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। दोस्तों, हम इसी तरह से वीडियो लाते रहते हैं और यदि किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो भी आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। इस पर मैथ, रीजनिंग और भी सारी कक्षाएँ चलाई जाती हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे एक पत्र की। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, आप मुख्यमंत्री को प्रार्थना पत्र या फिर शिकायत पत्र कैसे लिखेंगे, तो मैंने इस पत्र का एक फॉर्मेट या प्रारूप तैयार किया है जो कि मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगा। वीडियो को पूरा देखिए प्लीज़। और आइए देखते हैं। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, एक डेट लिखेंगे, यानी कि ऊपर लेफ्ट साइड में हम लिखेंगे डेट लिखेंगे जिस दिन डेट में आप पत्र को लिख रहे हैं। तो जैसे कि मैंने ये पंद्रह जुलाई को लिखा हुआ है तो यहाँ पे लिखा मैंने पंद्रह जुलाई। उसके बाद श्री योगी आदित्यनाथ जो कि यूपी के सीएम हैं और ये पर्टिकुलर यूपी यूपी के सीएम को पत्र लिखने के लिए बेस पे बनाया गया है। दोस्तों, आप किसी भी स्टेट में हो, आप इस पत्र को इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, श्री योगी आदित्यनाथ माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश, Suchna Bhawan park road, department of information and public relations, Lucknow बाईस छः सौ एक ये पिन कोड है। सबसे पहले क्या करेंगे हम, इतना लिखने के बाद हम अपना विषय लिखेंगे, यानी कि जिस भी विषय पर, जिस भी संबंध में अपना हम पत्र लिख रहे हैं। जैसे मान लीजिए आपके आस पड़ोस में कोई समस्या है, कोई भयंकर बीमारी है या फिर किसी जल निकासी की समस्या है, तो उसमें उससे रिलेटेड आप यहाँ पे सब्जेक्ट लिख सकते हैं। जैसा कि यहाँ लिख यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको पत्र किस विषय से संबंधित है उसके बारे में शीर्षक लिखना है, उसी को हम विषय या फिर शीर्षक बोलते हैं। इतना लिखने के बाद हम अपना लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे माननीय मुख्यमंत्री जी, इस तरह से हम संबोधित करेंगे। और इस स्थान पर जैसा कि आपको लिखा हुआ है, इस स्थान पर आपको अपनी समस्या या शिकायत के विषय में बताना है और उस पर कार्यवाही करने का अनुरोध करना है। तो दोस्तों, आप उसको अगर नंबर वाइज लिखेंगे तो सबसे पहले मान लीजिए नंबर एक दो तीन चार पाँच ऐसे करके डाल लेंगे, आप और भी बढ़ा सकते हैं। इतना सब कुछ लिखने के बाद आप जो है नीचे धन्यवाद लिखेंगे। और दोस्तों, पत्र को लिखते समय एक अच्छे शब्दों का प्रयोग कीजिए। जैसे पत्र पूरा लिखने के बाद आप जब लिखेंगे उपरोक्त के संबंध में कार्यवाही करने की महती कृपा करें। दोस्तों, ये बहुत ही प्रभावित करने वाला शब्द है जिससे पत्र को पढ़ने वाला भी प्रभावित होता है। इतना सब कुछ लिखने के बाद आप जो है नीचे आएंगे, उसके बाद लिखेंगे भवदीय। यहाँ भवदीय लिखने के बाद आप जो अपना नाम लिखेंगे। यदि आप किसी समूह के द्वारा लिख रहे हैं तो उस समूह का नाम लिखेंगे, फ़ोन नंबर लिखेंगे या मोबाइल नंबर लिखेंगे और स्थान लिखेंगे जहाँ पे आपका एड्रेस है, आप वहाँ पर फुल एड्रेस लिखेंगे। उसके बाद राइट साइड में आप अपना हस्ताक्षर करेंगे। आप सिंगल पर्सन हैं या केवल आप अपने पर्सनल मैटर के लिए लिख रहे हैं तो भी हस्ताक्षर करेंगे, और आप एक समूह में हैं यानी कि संगठन या फिर कोई संस्था के द्वारा लिख रहे हैं तो उसमें उस संस्था का हस्ताक्षर या जितने मेंबर को आप दस्तखत कराना चाहें करा सकते हैं। दोस्तों इतना सब कुछ लिखने के बाद आपका एक पत्र जो है अच्छे अच्छे अच्छा जो पत्र तैयार हो जाता है और इस इस तरह के पत्र को लिखकर आप जो है प्रेषित कर सकते हैं माननीय मुख्यमंत्री जी को। दोस्तों बेसिकली यही रहा एक फॉर्मेट जो मैंने अभी बताया आपको कि मुख्यमंत्री को जो है पत्र किस फॉर्मेट में आप लिख सकते हैं। दोस्तों ये काफ़ी अच्छा प्रभावित करने वाला पत्र है, इस तरह से आप एक मुख्यमंत्री जी को पत्र लिख सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों एक बात और, अगर आपने एसडीएम को पत्र लिखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उसमें कई कई सारा जैसे एसडीएम को लिखना हो गया या फिर लॉकडाउन में शादी की अनुमति के लिए पत्र किस तरह से लिखें, इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आपको डिस्क्रिप्शन में सब लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो वीडियो को समाप्त करते हैं, उम्मीद करते हैं पसंद आया होगा, आपने वीडियो पूरा देख लिया होगा। धन्यवाद, वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।